नमस्कार, Dr. Ravi Godse Lokmat के हिंदी ऑडियंस के लिए पेंसिल्वेनिया से बर्ड फ्लू के बारे में बात कर रहे हैं। मेरी कोई ख्वाहिश नहीं थी कि इस विषय पर मैं कोई टिप्पणी करूं। मैं तो चाह रहा था ये अपने आप चला जाए। देखो, अभी महामारी ख़त्म हो रही है। मेरा एक दोस्त मुझे कह रहा था, भैया रवि, इंडिया में पहले आपको काला कुत्ता भी नहीं जानता था, अभी हजारों लोग आपके वीडियो देख ले, आप तो फेमस हो गए यार। अगर भगवान ने मुझे ये चॉइस दिया तो मैं कहूँ कि मैं फिल्म मेकर हूँ, बहुत अच्छी फिल्में बनाता हूँ। आप अगर मुझे जाने तो मेरी फिल्मों के दरिया जाने। ऐसा ना हो कि कोरोना महामारी और मैं ऐसा एक समीकरण हो जाए कि जब भी आप ये महामारी के बुरे ख्याल के बारे में सोचोगे तब हाँ रवि के बारे में भी सोचोगे। तो इसलिए मैं बर्ड फ्लू के ऊपर अभी एक नई मालिका, नई श्रृंखला, नया सिलसिला नहीं जारी करना चाहता कि उसके बारे में बात करें, ये एक ही बात बार बात करके छोड़ देंगे। सबसे पहले तो आपका सवाल का जवाब दूंगा कि क्या इस समय आप चिकन या अंडे खा सकते हैं। उसका सिंपल और सीधा जवाब हाँ है, लेकिन थोड़ी विस्तार में बात करेंगे। एक दिलचस्प कहानी के साथ चालू करता हूँ। मैं तो बचपन में पूरा शाकाहारी था। हम लोग केक भी नहीं खाते थे क्योंकि उसमें अंडा हो जाए, अंडा हो सकता है। जब मैं मेडिकल महाविद्यालय में छात्र था तब मेरे दोस्त थे, उनके साथ जाता था और वो लोग चिकन अंडा सब खाते थे। हम लोग पांच लोग का अगर बिल सौ रुपये आ गया तो उसको पाँच से डिवाइड करके बीस रुपये होता था। मेरा तो बेचारे का तीन रुपये का आलू मटर होता था। हर दिन मुझे निजी सत्रह रुपये का घाटा होता था। तो मैंने सोचा ऐसा मांस मच्छर खाने वाले, अंडे खाने वाले वाहियात दोस्तों से रिश्ता छोड़ दूं। उसके बाद में उससे भी बड़ी तरकीब आई, मैंने खुद चिकन और अंडा खाना चालू कर दिया। तो मैं आपके सवाल का जवाब दे सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। चिकन अगर पूरी तरह से पका हुआ हो 165 डिग्री फ़ारेनहाइट तक तो कोई उसमें रिस्क नहीं है। यूएस में जो अंडा मिलता है कभी-कभी उसको वो जो येलो पोर्शन होता है उसका पीला, वो रनी होता है, थोड़ा इधर-उधर बह सकता है, उसको ओवर इजी कहते हैं। जैसे इंडिया में उसको पता नहीं हाफ फ्राई बोलते हो। अगर अंडा खा रहे हो तो कुछ दिन के लिए पूरी तरह से पका लो, उबाल लो या पूरी तरह से पका दो कि वो जो पीला पोर्शन है वो भी सॉलिड स्टेट में आ जाए, फिर उसमें कोई हर्ज नहीं है। ये क्या है बर्ड फ्लू? बर्ड फ्लू जिसको avian flu बोलते हैं, वो एक तरह का आरएनए वायरस है, कोविड जैसा ही। और देखो, कोविड के बारे में पहले क्या कह रहे थे लोग कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने क्या झंडा गाड़ दिया था। उन्होंने कहा था कि ह्यूमन टू ह्यूमन, इंसान से इंसान का संसर्ग होना मुमकिन नहीं लगता। और बाद में अभी अब अभी हम कहाँ किस मकाम पे खड़े हैं, avian flu के बारे में वही कह रहे हैं, लेकिन वो सच है। ये जो वाइल्ड बर्ड्स होते हैं उनमें पहला ये avian flu चालू होता है। ये आरएनए वायरस है, फ्लू जैसा ही है। वाइल्ड बर्ड से वो पोल्ट्री को होता है, जो चिकन जो चिकन उसको हिंदी में क्या कहते हैं मुझे पता नहीं, पोल्ट्री जो चिकन इंडस्ट्री है उन बर्ड्स को होता है। और वो बर्ड्स काफ़ी संसर्ग, वो उनको ऐसा लक्षण किन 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 पक्षियों में लक्षण दिखते हैं, किन किन पक्षियों में लक्षण लक्षण दिखते भी नहीं है, लेकिन वो वो फ्लू कैरी कर सकते हैं, उससे वो जल्दी से मर सकते हैं और वो बहुत संसर्गजन्य है। तो उसका उपाय क्या है कि वो पोल्ट्री का जो सप्लाई है उसको पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर दे, ताकि वो दूसरे पोल्ट्री से दूसरे सप्लाई में ना पहुंचे। क्या ये ह्यूमंस को हो सकता है बर्ड से? हाँ हो सकता है। किन लोगों को हो सकता है? जो लोग चिकन के साथ काम करते हो उनको हो सकता है। किस तरह से हो सकता है? सिक्रीशन से हो सकता है, पृष्ठभागों से, सतहों को टच करने से हो सकता है, या फिर उन्होंने जब वो when they flap their wing या when they move their neck from side to side, उसके वजह से भी कभी एरोसॉल या ड्रॉपलेट हो सकता है। लेकिन अगर वो चिकन वर्कर्स को हुआ तो क्या वो एक दूसरे को दे सकते हैं, एक आदमी दूसरे आदमी को दे सकता है? उसकी संभावना बहुत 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 कम है। उसके पीछे और भी एक राज है, थोड़ा कठिन है लेकिन जटिल है, बाद में बताऊंगा। तो ये लोग ह्यूमन टू ह्यूमन दे नहीं सकते। अगर उन्होंने प्रिकॉशन ले ली तो उसकी वजह से वो आ, आ, उनको वो सिक्रेशन से होगा ही नहीं। तो ऐसी ऐसी वो प्रिकॉशंस ले सकते हैं। और दूसरा क्या है कि ये नॉवेल वायरस नहीं है, ये जो फ्लू है, फ्लू वैक्सीन इसके ऊपर चलेगी नहीं, लेकिन ये जो दवाई है जो आरएनए वायरस पे चलती है वो लोग को हम प्रोफिलैक्टिकली दे सकते हैं, ये चिकन वर्कर्स को, ताकि उनमें इसका संसर्ग ना ही हो पाए। और अगर इनको संसर्ग हो भी गया तो भी जैसा सार्स वन था, सार्स वन का मृत्यु दर था थर्टी सेवन फीसद। तो ये बहुत कठिन बात है, बहुत निष्ठुर होके मैं कह रहा हूँ, ये एक तरह से अपने आप में अच्छा था, क्योंकि जिन लोगों को सार्स वन हो गया वो दूसरों को देने के पहले ही मर चुके थे। वैसा avian flu मामूली भी हो सकता है, लेकिन जो लोगों को सीरियस हो सकता है उनका मॉर्टेलिटी सिक्सटी परसेंट है। तो अगर सिक्सटी परसेंट मॉर्टेलिटी का हो गया तो वो पहले ही मर जाएंगे फैलाने के पहले। ये बड़ी निष्ठुर बात है, डरने की बात नहीं है। इंसानों में ये होने की संभावना बहुत ही कम है। तो अभी अभी हम लोग क्या करें, डरे में ऐसा वीडियो कैसे बनाऊंगा आपको कहने के लिए कि आप डर जाओ। अभी ये कोविड महामारी के साथ लड़ रहे हैं, अभी बर्ड फ्लू के से से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। चिकन भी खा सकते हैं, अंडे भी खा सकते हैं, पूरे पका के खाइए, नहीं तो क्या होगा, काफ़ी लोगों को जो प्रोटीन्स मिलते हैं वो चिकन और अंडों से मिलते हैं, वो अचानक बंद हो जाएंगे, बाकी बीमारियां फैल जाएगी। और पहले ही इस लॉकडाउन के वजह से अपनी इकोनॉमी का बैंड बज गया था। उनमें से रेस्टोरेंट वाले हैं जो चिकन इंडस्ट्री में काम करते हैं, जो फूड इंडस्ट्री में काम करते हैं, वो लोग को हम भूख से मार डालेंगे अगर हमने सडनली चिकन या अंडे खाना बंद कर दिया तो। चालू रखिए, ये जो पोल्ट्री का जो इन्फेक्ट हुए हैं उनको डिस्ट्रॉय करेंगे, बाकी पोल्ट्री पे नज़र रखेंगे, चिकन वर्कर्स के लिए मेडिसिन भी दे सकते हैं और सावधानी भी ले सकते हैं। अगर एक दो ह्यूमन केसेस आए तो भी डरने की बात नहीं, वो ह्यूमन टू ह्यूमन ना हो ऐसा भी देख सकते हैं। ये कोविड महामारी जैसा बिल्कुल होने वाला नहीं है। अभी हम सिर्फ कोविड की बात करेंगे। जैसे कहते हैं ना, है बहुत अंधियारा अब सूरज को निकलना चाहिए, जिस तरह से भी हो ये मौसम बदलना चाहिए। पीड़ाओं के राजकुमार कवि नीरज ने हमसे ये बात कही थी, इसे ध्यान में रखेंगे। Dr. Ravi Godse, Lokmat के हिंदी ऑडियंस के लिए पेंसिल्वेनिया से।